और बसपा के पूर्व मंत्री याकूब कुरैशी के बेटे ने एक बार फिर कानूनी शिकंजे में फंस गए हैं। मीट माफिया याकूब कुरैशी के बेटे इमरान और फिरोज पर गुंडा एक्ट के तहत कार्रवाई की गई है। दोनों ही गैंगस्टर एक्ट में जमानत पर चल रहे हैं। हाल ही में कुर्क मकान की सील तोड़ने के मामले पर फिरोज पर मुकदमा दर्ज हुआ है और जिसके बाद अब उन पर लीगल एक्शन हुआ है।
प्रदेश स्तर पर चिन्हित माफिया याकूब कुरैशी और इसके लड़के इमरान और फिरोज के विरुद्ध मेरठ पुलिस के द्वारा पूर्व में गैंगस्टर अधिनियम के अंतर्गत कार्रवाई की गई थी। इनके संपत्ति के जब्तीकरण की भी कार्रवाई की गई थी। याकूब के दोनों लड़के वर्तमान में जमानत पर जेल से बाहर थे। इनके विरुद्ध थाना कोतवाली पुलिस के द्वारा गुंडा अधिनियम के अंतर्गत कार्रवाई की गई है, जिसकी रिपोर्ट जिलाधिकारी कार्यालय को प्रेषित कर दी गई है।